फिल्म की शुरुवात में हम एक सुनसान जगा पर टीवी चलता हुआ देखते हैं जहां एक टीवी होस्ट एक लड़की का इंटर्वियू ले रही होती है ये लड़की हाली में होने वाले एक मैसिकर यानि एक कतले आम में जिन्दा बच गई थी दरहसल कुछ लग पहले ही कतले आम शुरू हो गया था जिसमें बहुत सारी लोग मारे गए थे सब को मारने वाला एक जोकर था एक पागल जोकर जो किसी को भी बगयर किसी वजग के मार दिया करता था आम तरीके से नहीं बलके काफी बूरी तरह इस जोकर का नाम था आर्ट दी क्लाउन जिसे हम आर् हो जाता है जिसके लिए पहले उपना जोकर वाला मेकप करता है और बाद में अपने खतरनाख हतियार उठाता है टीवी होस्ट इंटर्व्यू की बाद अपने दोस्ते फोन पर बातें करने लगती है वो बता रही थी कि जो लड़की आज आई थी वह बहुती बस सूरत थी उसका ये कहना ही था तबी उसे अपने पीछे हल जल होती हुई महसूस होती है वो चेक करने जाती है लेकिन वहाँ पर कोई नहीं था पिर तबी अच्छानक से वो इंटर्व्यू वाले लड़की आती है और उस होस्ट की आंखों में उंगलियां को सा कर उसकी आंखें ये एक पार्टी से वापिस लोट रही होती है और वो पार्टी थी हेलोवीन पार्टी तो जाहिर है आज रात है हेलोवीन की रात है हेलोवीन रसल एक ऐसा तहवार है जिसमें लोग अलग अलग तरह की कपड़े और मास लगाके फिरते हैं और आर्ट भी हेलोवीन पर ही न लगती हैं मगर उसकी दोस्तों जाकर आर्ट के साथ तस्वीरें मिनाने लगती अब यह चीज़ भी उसे बिल्कुल पसेट नहीं आती आर्टिक मेशिन से अंगुठी निकाल कर तारा को पहना देता है जिससे तारा को तो बहुत गुसा आता है लेकिन उसकी दोस्तों यह करती है मदद के लिए फिर वो अपनी दोस्तों को कहती है कि मुझे वो जो कर ठीक नहीं लग रहा था और क्या पता है उसी ने पंचर किया हो क्योंकि उसने हमारी गाड़ी देख ली थी उदर आटने दुकान के माली को काफी बुरी तरा मार कर उसके जरे पर आग लगाती ह यहां का वाश्रूम इस्तेमाल करने की अजाज़त मांगती है मगर वो इनकार कर देता है कि मेरी नोगरी खत्री में पढ़ सकती है जिस पर तारा के हैतिया कि इतनी रात हो गई है किसी को क्या पता चलेगा कि आप को वाश्रूम इस्तेमाल हुआ है अब तोड़ा और कहने पर वो मान जाता है और उसे अंदर ले आता है वो उसे वाशून के बाद चोड़ कर चला जाता है गाड़ी में बैठी तारा की दोस्त को खबरों से पता चलता है कि पिर्जार शुद की मालिक और एक वरकर की मौत हो गई है और उन्हें मारने वाला एक जोकर जैसा दिखने व वो चै करने जाती है मगर वहाँ कोई भी नहीं था तभी अचानक से पीछे एक औरत आ जाती है जिसे अचानक देकर तारा को प्राच आती है और अतने हाथ में एक गुड़िया पकड़ी हुई थी जिसे वो अपने बेटी के आ रही थी द्रसर इसका जहनी तवाजन ठीक न अगर जब वो नहीं मिलती तो वो चला चाता है तारा को लगता है कि अब सब ठीक है तो वो यहां से निकलने लगती है मगर तभी पीछे से आर्ट उस पर हमला कर दीता है और अपने कुजार से उस पर कई बार वार करता है फिर वो उसका गला गोटकर उसे मारने ही वाला थ मगर तभी तरा की हाथ एक नोगदा चीज लग जाती है जिसी वो आर्ट पर हमला करके यहां से भाग शाती है अब यहां का दर्वाजा बंध था जिसे वह नहीं कुल पाती इसलिए वो इदर ही चुक चाती है तब आर्ट भी यहां आता है तो वह कोई चीज फैंकर उसका दि और पीछे से उसी पकड़ कर गले में इंजक्शन लगा कर भी होश कर दीता है अगले सीन में जब तारा को होश आती है तो वो खुद को एक उड़सी पर बंदा हुआ पाती है उसके मुँपर भी टेप लगी हुई थी उसकी पास इमें आठ भी बैठा होता है और जब वो दी दीता है अपनी दोस्त का इतना बुरा हाल देकर तारा की तबियत भी खराब होने लगती है मगर फिर वो हिमत करती है और काफी कोशिश करने की बाद कुद को चुड़वा लेती है वो उसी के हत्यार से आठ पर हमला करके यहां से भाग चाती है आठ भी उसकी पीछी पीछ अब ग़र्ण में गोल्यां खत्म हो गई थी इसलिए जो व गोल्यां लेने जाता है तो यहां उसी तारा का मुमाइल मिलता है जिस पर तारा की कोशिश करती है मगर वो उसकी बातों का यकीन नहीं करता पर वो नीचे जाकर किसी को फोन करनी लगता है मगर तब यहां आर्ट आकर हतोड़ी सी उस पर हमला कर दीता है पागल और देखती है कि उसका बच्चा जो वो गुड़िया थी वो गाईब है मगर अगले ही पल उसे आर्ट दिखता है जिसके हाथ में वो पने बच्ची को दीखती है वो उसकी पाज जाकर पूछती है कि या तुम्में जरा भी इंसानियत नहीं है तुम्हें बच्चों पर भी रहम नहीं आता यह कहकर वो आर्ट को पने साथ लगा लेती है जैसे वो कोई बच्चा हो और व उसे एक लड़की की आवास सुनाई देती है, विक्टोरिया समझती है कि ये तारा है, इसलिए वो चेकरने जब नीचे जाती है, तो वहाँ एक औरत को जमेन पर देखती है, जो रेंग रही थी, क्योंकि काफी जखमी थी, वो तारा समझ कर उसके पास जाती है, मगर तभी उ जान पाते हैं कि और कोई नहीं बलके आर्ट है, जो उसे अपने जाल में पसाने के लिए यहां औरत का बेस बना कर लेटा हुआ था, वो उस पर भी हमला कर दीता है, मगर विक्टोरिया जैसी तैसे करके अपने जान बचाकर यहां से निकल जाती है, वो ऊपर जाकर एक अल परवाजा कोल कर वो अंदर आचाता है, वहां उसे खून के निशान दीखती है, जो जाहिर है काफी अजीब था, मगर इस से पहले वो कुछ समझ पाता, आर्ट पीछी से आकर एक नोगदार चीज़ से उसके सर पर वार कर दीता है, फिर वो उसका गला काट कर धर्ट सी अल हमला कर दीता है, वो शौपर से उसका दम घोटकर मारने ही वाला था, मगर वो बच जाती है, फिर वो एक नोगदार चीज़ उठाकर आर्ट के पैर में मारती है, और यहां से भाग जाती है, वो सीधा आती है, अपनी बहन तारा की पास और उसका इतना बुरा हाल देकर तो वो उसी अब अमर्जेंसी कमरे की तरफ ले जानी लगता है, तभी यहां आर्ट एक बार फिर से आकर गार्ट पर हमला कर दीता है, वो पहले सिलेंडर से उसी मारता है, और बाद में अपने पैर से उसका जेरा ही को चल दीता है, अब गबराहट के आलम में विक्टोरिया ए आती है, मगर आर्ट इदर भी पहुंच जाता है, लेकिन क्योंके यहां ताला लगा हुआ था, इसलिए वो अंदर नहीं आ पाता, अब इतनी ही देर में पुलिस भी यहां पहुंच चुकी थी, लेकिन इससे पहले विक्टोरिया पुलिस के पास जाती, आर्ट गाड़ी से गेराज का दर्वाजा तोड़कर अंदर कुसाता है, अब क्योंकि वो गाड़ी से टकरा गई थी, इसलिए भी होश होगे नीचे गिर जाती है, पिर जिब तक पुलिस यहां आती है, तो तब आर्ट विक्टोरिया का चेहरा नोच नोच कर खा रहा था, अब पुलिस को देखता है, तो उसी काफी अजीब लग रहा था, क्योंकि मरने के बाद भी वो मुस्कुरा रहा था, तब यहां बिजली खराब होने लगती है, और आर्ट उर जाता है, उस डॉक्टर को गुले से पकड़ लेता है, क्योंकि वो मरा नहीं था, बलकि जिन्दा था, इसका अब यहां यहां यह राज खुलता है, कि विक्टोरिया ही असल में वो लड़की है, जो शुरवाद में इंटर्व्यो दे रही थी, जिसकी बारे में कहा था, कि एक मैसी गर में बची है, और एक जोकर नहीं सभी को मारा था, अब यहां सवाल यह उड़ता है, कि आर्ट ने अपने सर पर गोली मारी थी, मगर वो नहीं मरा, आखिर क्यों, क्योंकि दरसल अभी तक जितने भी लोगों ने उससे मारने की कोशिश की, उन सब को ही मोत के गाट उतरना पड़ा, अब यहां यह चीस क्लिए नहीं हुई, कि क्या उससे मारा जा सकता है यह नहीं, हो सकता है कि उसे मारा जा भी सकता हो, तो अब यह जाने के लिए हम आगे बढ़ते हैं, जहां हम आर्ट को उसे हो स्पिटल में देखती हैं, जब उसने डॉक्टर को बकर लिया था, वो डॉक्टर को मार कर काफी जखमे कर देता है, और लगतार उसके पीछी बढ़ा हुआ था, डॉ प्लिस को कॉल कर देता है, मगर उस विचारे की तो आवाज ही नहीं निकलती, क्योंकि आर्ट में उसके गले पर वार किया था, उसे और दर देने के लिए, वो उसकी आँख निकाल कर पहले उसकी साथ खेलता है, और बाद में उसे अपने फूटी हुई आँख के जगा चीब थी, बिल्कुल आर्ट जैसे हरकतें कर रही थी, और तोर उसने अपना मेकप भी आर्ट जैसा ही किया हुआ था, दोनों एक दूसरे को देकर काफी कोश हो जाते हैं, और साथ में खेलने लगते हैं, तभी वो आदमी जाग जाता है, और देखता है कि आर्ट अकीला ही का रही थी, जहां उसका भाई कहता है कि मेकल हेलोवीन में आर्ट जैसे कपड़े पहनूगा, जिस पर सियाना और उसकी मोम मना कर देती है, कि नहीं, आर्ट अच्छा जोकर नहीं है, उसने पिछले साल नो से दस लोगों की जान ली थी, बड़ी भी रहमी से, खाना खाने क भी होगा, क्योंकि उसकी लाश नहीं मिली थी, जिस पर वो कहती है, आर्ट मर चुका है, और अगर ना भी मरा हुआ, तो कम असकम वो यहां नहीं आएगा, इसकी बास सियाना एक टीवी शो देखते देखते सोच आती है, जहां वो जैसे सपना देखती है, तो फोरण ही वो हाँ पर आज आता है, आर्ट दी क्लाउन और सब को गिफ्श देने लगता है, लेकिन वो सियाना को बड़े ही गंदी चीज़ देता है, एक बरतर, जिसमें दढ़कते हुए दिल के साथ कुछ सांप और गोश था, जिसी देखर उसे काफी बुरा लगता है, फिर वो अपने यह तलवार काफी ताकतवर थी, जो सियाना को उसके डैड ने दी थी, अब इतना भयानक सपना देखकर वो डरते हुए अच्छानक से जाग जाती है, और देखती है कि सच में उसके सामने वाले टेबल और टेवी पर आग लग चुकी है, तब उसकी मॉम जिल्दी से यहां कुछ भी नहीं हुआ था, उदर आर्ट हेलोवीन की तैयारी कह रहा था, मतलब वो तेज़दार हतियार बना रहा था, मैं ऐसे कर करने के लिए, वो अजीब बच्ची जो साथ के टीवी चलाती है, और वो ही शो देखनी लगती है, जिसमें टीवी होस्ट विक्टोरिया का इंटर्विव ले रही थी, जिसके बाद हमने देखा था, कि आर्ट ने ठोकर मारकर टेवी तोड़ दिया था, तो यहां भी वो ऐसे ही करता है, क्योंकि यह वो ही सीन है, स्कूल में स्याना का भाई और उसकी दोस्त एक मरे हुए चुहे को देख रहे थी, तब यहां टीच जिसके बाद है, तो यहां से भागने लगता है, मगर रास्ती में ही एक टीचर उसे देख लेती है, और वो उसे रोकने के कोशिश करती है, मगर वो नहीं रोकता, तब चेक करने के लिए वो टीचर जिब अंदर जाती है, तो जमीन पर मरे हुए चुहे को देखती है, जो वो यहां से उठकर चली जाती है, उसकी दोस्तें भी उसकी पास आकर पूछती है, क्या आखिर बात क्या है, तो इतनी घुबराई हुए क्यों हो, जो संसियाना उन्हें अपने सपने के बारे में बताती है, साथ ही वो काफी डरी हुई भी थी, अगले दिन वो अपने दोस ही आर्ट उसका बैग लेकर आता है, तो वो पैसे देती है, लेकिन यहां आर्ट उसी परिशान करने का कोई मौका नहीं छोड़ता, मगर सियाना अभी भी इस सोच में है, यह सच में आर्ट ही है, या कोई उसके साथ मजा कर रहा है, तर इसके बाद वो यहां से चली जाती ह है, उसके जाते ही आर्ट दुकान बैन कर दीता है, मतलब वो टैग जिस पर दुकान खुली लिखा था, वो उसे पलेट कर बैन की तरफ कोईर दीता है, इसके बाद वो अपने लिए एक चोटा सा बाज़ा करीता है, मगर पैसे देने की बजाए, वो अपने हत्यार बाहर न गर आती है, तो उसका भाई उसे आर्ट की बारे में बताता है, कि आज मैंने उसे अपने स्कूल में देखा, वो सियाना को अपने डैट की एक किताब दिखाता है, जिसमें उस बची की खबर चिपी हुई थी, कि 10 सल पहले ही उसकी मौत हो गई थी, उसमें आर्ट के ड्रॉ अपने एक वेन खड़ी हुई देखती है, जिसमें वही अजीब बच्ची बैटी हुई थी, उसे अजीब लगता है, इसलिए वो दुबारा से अंदर आ जाती है, कुछ दिर बाद आर्ट दर्वाजे पर दस्तक देता है, और सियाना की दोस्की बाहिर आने पर उसे कहता है कि हेलोवेन की कुशी में मुझे कुछ खाने को दो, वो कहती है कि खाने की चीज़ें सिर्फ बच्चों के लिए होती है, बड़ों को कुछ नहीं मिलता, ये कहकर वो दर्वाजा बेंद कर देती है, मगर जिब दुबारा आर्वाजे पर दस्तक देता है, तो तंग आकर वो उसे खाने की चीज़ें दे देती है, अब तबे उसकी नजर आर्ट के बैग में जाती है, जिसमें कुछ हतियार और उजार थे जिन पर खोल लगा हुआ था, उदर सियाना भी एलवेन पार्टी के लिए तयार होने लगती है, अब जिब सियाना की दोस्त अकेली थी, तो उ उसके पीछे पर जाता है, वो बचने के लिए अपने कमरे में आती है, लेकिन आर्ट आखिर कार उसे पकड़ ही लेता है, पहली वो उसकी चेरे पर कट मारता है, जिससे उसकी आंक भी कड़ जाती है, जिसकी बाद वो इसकी जिल काट कर वालों वाले हिससे को यह अलग कर वो उसका बहुत बुरा हाल कर दीता है काफी खून बहरा था उसका कुछ वक्त की बाद जब उसकी मॉम गहर आती है तो वो उपर आकर बड़ा ही बयानक नजारा देखती है कि पूरा कमरा खून से भरा पड़ा है और वो खूने उनकी बेटी का जहां आब बाट उसकी बची जिसन की चीर फाड़ कर रहा था उसका बहुत ही बुरा हाल था मगर है रहत कि वो अभी भी जिन्दा थी इसके बाद उसकी मॉम को भी काफी बुरी तरह से मार देता है पर जब बच्चें को उस लड़की की मॉम के सर में कैंडिस रख कर देता है बच्चे कुछ में समझ न चाने नहीं दिया था आर्ट की बारे में बताने के लिए वो अपनी मॉम को अपने डैट की वही किताब दिखाता है जिसे उसकी मॉम फार देती है वो अपनी मॉम से मतमेजी करता है तो वो उसे थपड लगा देती है तो वो गुसा होकर अपने घर से निकल जाता है जिब मौम बाहिर आती हैं तो देखती है कि उनकी बेटे ने सब कुछ खराब कर दिया है यहां तक के गाड़ी भी गंदी कर दी थी और उस पर अपनी मा के लिए गाली लिख दी थी जो देख उसकी मौम को काफी बुरा लगता है सियाना की भाई को वह इवेन देखती है जिसमें व वो शीशा साफ करती हैं अंदर आठ को बैठा हुआ देख लीती हैं मगर कुछ सोचने समझने का मोका दिये बगैर वो उनकी सर पर गोली मार कर हट से ही अलग कर दीता है जब स्याना का भाई घर आता है तो देखता है कि आठ ने उसकी मौम की बड़ी बुरी हालत कर दी है उनके चेरे का हुलिया ही बिगार दिया है जिसकी बाद आठ स्याना की भाई को भी पकड़ कर दीता है और अपने साथ ले जाता है पार्टी में डांस करते करते स्याना को वह अजीब बच्ची दिखती है जो उसे ही गूर रही थी जो देख उसकी हालत करा पुचाती है वो काफिर दर गई थी इस वज़े से स्याना की साथ साथ उसकी दोस्तों को भी पार्टी चोड़कर यहां से जाना पड़ता है सब नॉर्मल होने की बाद जब स्याना गारी में बैटी थी तो उसकी बास उसके भाई की कॉल आती है जो कहता है कि मैं एक पार्क में हूँ मुझे कि तुम्हारी मदद चाहिए तुम जल्दी से आ जाओ इदर यह असल में और कोई नहीं बलकि वही अजीब बच्ची थी क्योंकि स्याना का भाई तो भी होश था और वह आठ की साथ ही थी वह तो बस आवास बदलकर स्याना से बात कह रही थी कुछ वक्त की बाद वो लोग उस पार्क के पास पहुंच जाते हैं जहां स्याना अपने भाई को डूरने के लिए अंदर जाती है तबी उसकी दोसको भी पकड़कर अपने साथ ले जाने लगता है मगर वो आठ को टांग मार कर जैसी द cabbage जाती है और यहाँसे भाग जाती है भागती भागती वो एक ऐसी गम्री में जाती है जहां चारों दरफ दिवारों पर खोंग लगा हुआ था तब इदर आट भी आ जाता है और उसके जहरे पर तेसाब डाल देता है जिससे उसका नी बुरी आट बेकर जाता है इधर आट भी खड़ा था मगर इससे पहले वो स्याना को मारता पीचे से आ जाता है उसका भाई जिसे देकर स्याना यहां से भागने का कहती है और फिर आट की टाग में एक लकड़ी गुसा देती है मगर भी चारी की किस्मत खराबती वो उल्टा उसे सही पिट जाती है आट उसे इदर उदर पटक पटक कर काफी मारता है स्याना का भाई जब यहां से भाग रहा होता है तो तभी आट उसे पकड़ लेता है और बुरी तरह उस पर वार करने लगता है पोरने इदर स्याना आती है और कई बार आट को मार कर उसे जखमे कर देती है पर उपने भाई को लेकर यहां से भाग जाती है लेकिन आर्ट उनका पीछा करती करते यहां भी आ जाता है वो एक बर फिर स्याना की भाई को कैंजी वाली तलवार से पीटने लगता है स्याना उसे बचाने की कोशिश तो करती है मगर खुद भी काफे पिट जाती है उसके जिसन की अलग-अलग हिसों पर करस लग जाती है जिसी जाहिरे उसे काफी तकलीफ होती है मगर किसी तरहां दर्दबरदाश करके वो आर्ट से उसका थियार चेल लेती है जहां अब बाजी पैलेट जाती है तो पता चलता है कि आर्ट उससे एक अलगी जगापर ले आया स्याना अट के पास आती है तो वो उसी धक्का देकर नीची बेस्मेंट जैसी जगा पर गिरा देता है लेकिन वो मर्दी नहीं बच जाती है तभी उसी नीची एक जगा से कोई आवाजी लगाने लगता है इतनी ही दिर में आर्ट उसकी बहुती पास आके खड़ा हो जाता है और उसी जदोई तलवार से जो उसकी डैड ने उसी दी थी सियाना को मार कर नीची गिरा दीता है अब की बार सियाना एक शो में आगे गिरी थी मगर वो एक शीशे की बॉक्स में बन थी जिसमें पानी बरा हुआ था वो यहां से निकलने की काफी कोशिश करती है मगर नहीं निकल पाती और मट चाती है उदर आठ सियाना की भाई को खानी लगता है मगर जैसे उसका भाई चिलाता है तो उस तलवार में एक जदोई रोशने जलती है जिससे सियाना भी वापीस से जिन्दा हो जाती है जिसके बाद वो गुसे में भरी उस बॉक्स से बाहिर आकर अपने डैट की तलवार से आठ पर हमला कर दीती है और उसका सर ही धर्ट से अलग कर दीती है और अब आखिरकार जाकर उस पागल जोकर आठ की मौत हो जाती है जिससे वो दोनें भी खुश हो जाती है जिसके साथ ही इस फिल्म की दोनों पार्ट यहीं पर हत्म जाते है